हालो डियर बैंकर्स हम करने एक क्रिस्प शॉर्ट मैनर में समराइज में में आपकी चैप्टर्स रिवाइज फॉर यॉर मॉड्यूल बी फॉर यॉर पेपर नंबर टू पीपीबी आज के सेशन में यूनिट 25 आपके मॉड्यूल बी का यूनिट 25 कर रहे हैं मॉड्यूल बी का 22, 23 और 24 यूनिट अल्रेडी अपलोड़ेड है चैनल पर अगर आपने वो नहीं देखा है तो जरूर देखेगा ताकि आपको बेसिक बाते भी समझ आती रहे पीछे से आज के सेशन में यूनिट 25 करेंगे माइन में सीमें में दिशादुआ एड लेट गेट गोइंग विदावट अनी फर्दर अडूस। पहले समझते हैं कि कोई बैंक किसी इंसान को किसी इंडिविजुटियल को जब लोन देता है तो कुछ सेक्यूरिटी रखना चाहता है वैसे लोन अन्सेक्यूर्ड भी होते हैं इस इनकी बार में थोड़े ज मतलब good का मतलब तो हम stock के बारे में बात कर रहे हैं हम किसी सामान के बारे में बात कर रहे हैं तो क्या क्या चीज़े उस good के अंदर होनी चाहिए उस समान के अंदर होना चाहिए जो security जैसे रखने को bank ready हो गया है in return of the money मतलब अगर आपने हमारे पैसे जो लिए हैं मतलब bank पैसे जो लिए हैं वी समान को बेच के अपने पैसे recover करे जा सकते हैं तो उस समान में क्या क्या बात होनी चाहिए oh ढरोर का good title होना चाहिए जो समान मैं रख रही हूं मतलब मानले तरहा है मैं घडी रखारी हूं आपके पास घरवी पैसे रखने के लिए पैसे लेने के लिए लाए लेने के ली तो ये गुड म sa गोड इस टाइटल की चार साहट मेरे पास हो नंगा इसकी पोसेशन पैस होने चाह proportionET lease happening let's say for example जो वो इमोवल प्रोपर्टी की काटिगरी में चली जाएगी बट मुवबल इमोवल दोनों की प्रोपर्टी पे आप समान गिरवी रखके पैसे ले सकते हैं इसका टाइटल ओनर्शिप मेरे पास होना चाहिए प्रोपर्टी मेरे निथी पैसे में लिए अब तुम जानो तुम्हारा काम जाने अशेट ज्रेव एजिली आइड़ेबल होना चाहिए यह पता ही ज़ना तुम्हार ले वैल्यूबल है मिल्ले वैल्यूबल ही निया उसकी कुछ साथ रुप्य यह यह 25 षृपी वाहद ले रहे है तो समय रहरा है अगलिए टाक साथ रुप्य इंशार थीप म्हारत कि यह थी पुरी टिर्लिधाटी से निछ हम भी परगई का यह इतने इन फीने कार्टी पास को निख थे इसलिए यह भी आप हम as a good trade नहीं करेंगे ownership आपके पास absolute होनी चाहिए लडाई जगडे वाली property नहीं होनी चाहिए security easily marketable होनी चाहिए freely transfer में बिख सकता हूँ assets बहुत जादा fluctuate ना करता हो कभी तो 10 पर चल रहा है कई 5000 पर पहुच चुका है market value easily ascertainable market में जाए तो उसका दमदाम एजली लगापाई जैसे gold है इसको समान को possible हो रखना एक secured manner में अगर pledge भी करते हैं अपने पास रखते हैं तो उसको जंग से रखना है उसकी maintenance में आपका इतना costing हो रही है security जो है वो durable होनी चाहिए for reasonable period of time जितने भी समय के लिए loan दे रहे हैं उसको बात को हम consider में जरूर रखेंगे consideration में जरूर रखेंगे सारी बाते अगर होती है तो bank सोच सकता है कि इस secured asset पे आपको लोन दे दे अब secured or un secured क्या है जब कुछ गिर्वी रखके से मान लेते हैं with a promise of course intention यहीं कि पैसे वापस दे दी जाए अगर नहीं है तो यह collateral जैसे act कर लेगा अगर आप पैसे नहीं देते हो default कर देते हो जिसने loan लिया है तो हम पैसे प्रॉपर्टी को बेच के पैसे लेगे un secured loans को हम clean loans भी कहते हैं मतलब इस बात पे आश्रित है कि आपकी future में जो earnings होने वाली हैं वो इतनी होगी कि आप हमारे पैसे हमारको वापस दे देंगे आपकी credit worthiness में होता है अफकोर्स यहां पर रिस्क जादा होता है इसलिए interest भी कहीं जादा ही होता है तो secured होते हैं guaranteed by collateral होते हैं यहां पर कोई guarantee नहीं होती secured जो होते हैं again यहां पर rate of interest कम रहता है यह rate of interest कहीं जादा रहता है कि क्या risk भी जादा है यहां पर higher credit limit मिल पाती है यहां पर lower credit limit मिलती है आपको यहां पर अगर borr default करता है तो उसकी collateral को आप seize कर लेते हैं अपने पैसे recover कर लेते हैं यहां पर इसलिए approvals भी भी काफी formalities ले लेते हैं जो पैसे दे रहा है वो भी अपनी पूरी जान बीन गटने गा दी आपको पैसे देगा यहां पर home mortgage, car hypothecation और unsecured का credit card जैसे examples हैं हमारे पास दोस्तों ठीक अब secured loan कहीं न कहीं verify करता है solvency of the borrower और charge कर देता है asset को but unsecured जैसे मैंने बोला कि इनको clean loans भी कहते हैं confidence पर बेज़ड है कि borrower जो पैसे ले रहा है वो रीपे कर देगा ठीक है जी चलिए अब देखते हैं कौन कौन सी properties को ऐस security रखा जाता है जैसे land and building है कोई goods है कोई life insurance है कोई आपने shares देनी हैं कोई debentures देनी हैं सब securities जैसे act कर सकते हैं कि इसकी क्या provisions आई इसको भी समझ लेते हैं कोशिश करेंगे next seven to eight minutes में हम इस chapter को close करतें तो अगर आप चाहते हैं unit 25 को अच्छे से समझना तो मेरे साथ इंड तक बने रही है का दोस्तों land and building में क्या होता है let's say this is the borrower यह property जो यह land and building है अगर पीछे जो हमने first slide पर बात करेंगे यह good जो है without any income लेंश होने चाहिए liability इसक्टर नहीं होने चाहिए वह सब बात है अगर इस property में है loan रखे as a security as a secured loan यहां से mortgage करके property पे आप ऐसे ले पाएंगे bank दे सकता है of course क्या valuation है property की वह किस region में है jurisdiction में है laws regulation जो भी होंगा उसको मद्दे नजर रखते हुए ही bank loan देने वाला है जैसे हमने property यहां पर land and building mortgage देखा क्यों immoval property थी, immoval property की case में यहां प्लेज हो जाएगा hypothecation हो जाएगा यहां पर loan मिल जाएगा उस good के ओपर having said that requisites हो maintain हो रहे होंगे यहां पर comply हो रहे होंगे यहां पर भी अब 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 तरीके की goods हैं जैसे कि आपन के पास natural durability पे बेस्ट है जो generally human consumption के लिए होते है जैसे for example fruits है food है कोई chemical raw material है physical strength characteristic है जिसका यहां पर let's say किसी current से उसमें deformity आ जाती है कोई breakage आ जाता है let's say rubber, mica, plastic, glass इसके example है chemical nature के हो सकते हैं inherent atmosphere उनका ऐसा है कि change हो सकते हैं किसी air से, moisture से वो reactive हो सकते हैं जैसे brass goods, salt salt में moisture आ जाता है जैसे यह example से utility products जो physical appearance या फिर chemical composition के वैसे इनका storage काफी effective रहता है जैसे furniture, medicines, fruit jams, etc fashion और style utility कहीं ना कहीं effect कर होता है customer की preference से mobile handsets, garments, laptops, saris, etc यह types of goods हमारे Macmillan में दिये में और मैंने यह चार्ट आपको वहीं से दिया है एक बार इसको पढ़ लेजेगा and that's pretty much it यहांसे बहुत questions नहीं बन सकते बट अगर बन सकता है इसलिए जरूर इसको पढ़िएगा एक बारी पढ़ने में कुछ नहीं जाता है कितने मिनेट लगेंगा एक मिनेट लगेगा maximum जितना मुझको लगा एक बारी आपने उसे सुन भी लिया देख भी लिया अब एक बारी खुद भी देख लेंगे है ना चलिए Documents of Title of Good Documents of Title of Good हमको बता रखा है Sales of Goods Act में इसमें सोगा में बताया हुआ है और इहां से बन जाता है एक्जाम में Question Sales of Goods Act 1930 के रंदर Document of Title of Good बता रखा है कि Mere Possession of the Document कही न कहीं आपके पास Right Create कर देता है या तो Law के द्वारा या ट्रेड के द्वारा या या यूस के द्वारा कि आप उस प्रॉपर्टी का Document जो टाइटल है वो विद दे दॉक्यमेंट विद दॉक्यमेंट विद प्रूफ होल्ड करते हो जो ये गोड्स रिप्रिजेंट करते हैं Documents ये ट्रांस्फरेबल होते हैं ये इंडॉसमेंट के थ्रूफ या डिलिवरी के थ्रूफ जबकी ये ये अल्दो ये अपिर तो बी नेगोशियाबल इंस्रूमेंट वेर्य इंपर्जन है जबकी ये Document of Title of Good लगता है कि नेगोशियाबल इंस्रूमेंट है बट ये है नहीं यहां से बन सकता है MCQ ठीक फिर बात करते हैं एक एक ग्जाम्पल की इस एक बड़ी आप रीड करेंगा जिस में बता जेती हूं जैसे फॉर एक्जाम्पल कोई Bill of Lading है कोई warehouse keeper का certificate है कोई railway receipt है एक अक्नॉलिजमेंट है कि प्रॉपर्टी मेरी है तो कोई समान रास्ते में जा रहा है उस रेल्वे में जा रहा है उसकी receipt मेरे पास है अब जबकी समान बैंक के possession में नहीं अगर मैंने receipt endorse कर दी तो इसको प्लेट जैसा मान लिया जाएगा ठीक है और इस receipt को इनफ अप प्रॉफ है कि यह document of title e product मेरा ही है और उस पर भी loan मिल सकता है ओके फिर advances against life insurance जैसे इसको हम बोलते है assignment इस पूरे process को बोलते है assignment आने वाली कुछ classes में assignment detail में भी बात करेंगे और एक बड़ी overview देख लेते है assignment of life insurance life insurance के against आप loan मिल रहा है मालने ते हैं इनसान गया bank के पास मुझे loan चाहिए bank ने का ऐसा तो मैं लोन नहीं दूंगा मुझे तो कोई security चाहिए for that purpose इस person ने अपना LIC insurance था वो इनको assign कर दिया इस case में यह बन गए assigner यहां से हो गया जो premium हो रहा था यहां पर जा रहा था अगर just in case default करते हैं तो insurance company इनहीं को पैसे देगी यहां पर loan grant हो जाता है of course by creating a security life insurance policy है ठीक है इसके थूब भी advances हो जाते हैं फिर shares रखके आप loan ले सकते हैं चाहे वो equity हो चाहे वो preference हो चाहे वो listed हो चाहे वो unlisted हो of course क्योंकि unlisted companies के share की पास ready market नहीं होती है तो bank इसको इतना जादा prefer नहीं करता है आपने पीछे देखा था कि marketability होनी चाहे है कहीं न कहीं private companies की shares में भी restrictions होती है तो bank उसको भी बहुत जादा consider नहीं करता है banks provide करते है demand loans overdraft on equity यहां पर maximum 20 लाख तक का loan मिल सकता है ठीक है यह बात भी अपने याद रखेंगे आने वाली किसी unit में इसकी बार में detail में बात भी हो रखी है ठीक है जो nature of charge create होता है वो इक तरीक से pledge बोल रहे है जब हम shares जा रहे है of course fully paid होंगे partial paid के वार में तो हमने first slide में ही बात कर ले थी कोई भी loan shares के अगेंस किसी private limited company में नहीं मिलता क्योंकि हां पर exit route नहीं है banks upgrade कर सकते है amount जो दे रखा है अगर card limit regular basis पर upgrade हो रही है statuatory limits जो है company की वह भी मद्य नजार रखनी पड़ेगी जब shares गिरवी रखकर पैसे दिये जा रहे है ठीक है अभी एक important point है यहां पर Macmillan से बना हुआ question MC की तो जो banking regulation act है हमारा 1949 है वह यह बोलता है कि कोई banking company चाहिए mortgage के form में हो चाहिए absolute ownership हो किसी भी company का किसी of their authorized share capital of their paid up share capital ठीक है या फिर paid up share capital and reserves जो भी कम है उसका 30% से जादा नहीं होना चाहिए दोनों ही बात है important है मैंने यहलों में mark कर रखी है और जो aggregate exposure रहता है consolidated banks एक bank से जादा लोग दे रहे है पैसे इस share पर 40% of the net worth of the previous year से जादा नहीं होना चाहिए जह मैं 31st March को खड़ी हूं पीछे वाले साल में overall ceiling कितनी दे रखी है 20% of its net worth उससे जादा नहीं हो सकती है 20% से जादा नहीं हो सकती है जितना भी net worth है उस share का सब्स्राइब करना चाहते है तो वहां पर क्या होता है कि 10 लाग से जादा नहीं हो सकता है 50% का margin यहां पर maintain करना पड़ता है IPO जब पहली पहली बार initial public offering company पहली बार दे रही है share फिर तो market में चलते रहेंगे कोई बेच रहें कोई खरीद रहें credit जो है corporates को नहीं मिलता यहां पर कोई company दूसरी company जब share खरीदना चाहती है IPO खरीदना चाहती है यहां पर पैसे नहीं मिलता है यह एक important pointer है यहां से भी exam नहीं question बनता है माल लेता है bank coal ending basically इस पर भी unit बनी विया है हमारी I think 30 के end में कहीं पर unit 37-38 unit वहाँ पर basically ऐसे हो रहा है bank NBFC को लोन देता है आगे लोन देने के लिए तो अगर NBFC आगे किसी और को लोन दे रही IPO purpose के लिए तो bank यहां पर लोन नहीं ग्रांट करेगा इस point का मतलब यह है bank जो है assist करता है अपने employees को to buy shares let's say for example ESOP 90% of the purchase price 20 lakh whichever is lower 20 lakh के बारे में थोड़ी दे पहले आपको बात करें यह रहते हैं आपके subscription to IPO की stories को इक बाई जरूर पढ़िएगा यहां से मुझे gut feeling exam में questions बन तकता है यह सामने shares देखेते हैं debentures के gains भी loan ले सकते हैं debentures एक तरीकी का loan ही है जो किसी indivision ने company को दे रखा है पैसे मिलेंगे वापस अगर redeemable है percentage fixed रहेगा interest का जैसे loan में होता है वैसे यहां पर रहने वाला है हम debentures को mortgage कर सकते हैं चार्ज create कर सकते हैं और bank पैसे दे सकता है इस बात पैसे secured asset रखे term deposit के against मेरा ही आपके bank में FD है उसके against me loan मिल सकता है और आपके लिए तो safe है just in case मैंने default कि आप FD से realize कर लोगी पैसे और यह सारी बात यहां पर लिखी हुई है यह सब लोग ले सकते हैं जाए वो resident of India हो, family trust हो, HUFO, club societies हो, sole proprietors हो यहां से थोड़ाता tricky question बना देंगे कि यह लोग तो allowed है यह भी allowed है आप term deposit अपने FDs के against term deposits के against ले सकते हैं जो loan amount है बहुत सारी चीज़ों पर depend करेगा जैसे आपका अगर आपको कोई personal loan लेना है तो आपका credit score कितना है आप कितने पैसे कमाते हैं कितने समय के लिए आप पैसे लेना चाहते हैं तो जो case FDs के against होता है वो depend करेगा कि आपने कितने की FD बना रखी है उसके against ही तो आपको पैसे मिलेंगे आपको पैसे इसका मतलब है अगर आपने invest कर रखा है higher amount अपने FD में तो आप जादा loan लेने के लिए eligible है एक simple बात है but again important बात है ठीक चलिया आगे बढ़ते हैं अब देखते हैं क्या gold ornaments के against भी loan मिल सकते हैं 75% इसका LTV रहता है कि जो property है उसका 75% से जादा का आपको लोन नहीं मिल सकता है प्लेज के फ़र्म में पैसे मिलते हैं अब यहां पर जो gold है it has to be in form of jewelry loan जो है उसे jewelry पे मिलता है pure gold पे raw bullion gold पे नहीं मिलता है और 22 carat होना चाहिए तभी मिलेगा 22 carat से मीचे 18 carat है 14 carat No, you will not be able to access loan from that gold ornament gold ornament अब यह भी एक important pointer यहां से भी exam में question बन सकता है पीछे बना है past years में लेकर जाते हैं अगर bullet repayment हो रही है loan की तो यह 2 lakh से जादा किसी ही समय पर नहीं होना चाहिए और 12 महीने से जादा भी नहीं होना चाहिए इंटरिंबिल्स भी हो सकते है final bills भी हो सकते है जनरली यह जो transactions government और PSU के साथ होते है कि वहां से तो पैसे आएंगी हमने आगे endorse कर दिया और उसके अगेंस loan ले लिया यह भी possibility ठीक है फिर अपन गया से वीकल फिनांस है परसनल या फिर कमर्शल परपस के लिए आप loan ले सकते हैं यहां पर tenure जो रहता है वो तीन से पांट साल का रहता है important है यहां से भी आपका MCQO बन सकता है and with this we come to the end of your unit 25 एक crisp shot fast manner मैंने आपको पढ़ाया है आपको जभी भी टाइम मिलता है आप office में भी 10-15 मिनट निकाल के वीडियोस देख सकते है और आप PPB के लिए यह अपनी कर सकते है module भी अपने आप में बहुत important है 20 units करी करता है हम कोशिश करेंगे exam से पहले module भी आप मुझे अपना प्यार देते रहेगा मिलते हैं आपके साथ आपके पास आपके अपने JIB CIB वाला YouTube चानल पर विद यूनिट 26 तिल देन बबाई